बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की मंगलवार को होने वाली चेन्नई यात्रा अंतिम वक्त में रद्द हो गई। मुख्यमंत्री के चेन्नई जाने की सभी तैयारियाँ लगभग पूरी कर ली गई थीं। यहाँ तक कि उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव एयरपोर्ट पर पहुंचकर मुख्यमंत्री का इंतजार कर रहे थे, लेकिन ऐन वक्त पर नीतीश कुमार की तबीयत बिगड़ गई और उनका चेन्नई जाने का कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया। हालाँकि उनका दौरा रद्द होने के पीछे स्वास्थ्य कारण बताया जा रहा है। कहा जा रहा है कि रात में उनकी तबीयत अचानक बिगड़ गई थी, इसलिए वे चेन्नई नहीं गए। हालाँकि आपको बता दें कि पहले से तय कार्यक्रम के अनुसार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को चेन्नई जाना था। हालाँकि अब अचानक बदलाव के बाद नीतीश कुमार की ओर से जेडीयू के वरिष्ठ नेता और मंत्री संजय झा को चेन्नई भेजा गया है। चेन्नई में अब एमके स्टालिन से तेजस्वी यादव और संजय झा मुलाकात करेंगे। सूत्रों के अनुसार तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एमके स्टालिन कांग्रेस से इस वक्त नाराज चल रहे हैं। ऐसे में मुख्यमंत्री उनको मनाने और महाबैठक के लिए विशेष रूप से आमंत्रित करने के लिए जाने वाले थे। नीतीश कुमार का तमिलनाडु दौरा महत्वपूर्ण इसलिए भी माना जा रहा था क्योंकि विपक्षी एकजुटता अभियान के तहत दक्षिण भारत के किसी राज्य में उनका यह पहला दौरा था। वहीं विपक्षी एकता की बैठक से पहले दोनों के बीच ये मुलाकात काफी अहम मानी जा रही थी। महागठबंधन के नेता इसे विपक्षी एकता को मजबूत करने की कोशिश को एक अहम कड़ी मान रहे थे। बता दें कि इसके पहले नीतीश कुमार पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल समेत झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से भी मिल चुके हैं। इन सभी मुख्यमंत्रियों ने पटना में होने वाली महाबैठक में शामिल होने के लिए अपनी सहमति दे दी है। सूत्रों के अनुसार महाबैठक में शामिल होने के लिए स्टालिन की सहमति भी मिल चुकी है। हालाँकि आखिरी वक्त में नीतीश कुमार के तमिलनाडु न जाने के निर्णय से कई तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं। वहीं इस बैठक को लेकर के भाजपा लगातार सवाल खड़ा कर रही है।